करना है खास तो चलो हमारे साथ, करना है खास तो चलो हमारे साथ, सिविल की बात गुरु जी के साथ।
अब आगे चलते हैं हम beam के पार्ट में, और beam के केस में सारी चीज़ें देखते हैं, समझते हैं कि जब हम beam का केस आता है तो beam के पार्ट पे लैपिंग क्या आता है, कहाँ पर, और लैपिंग डिस्टेंस क्या होता है। जैसे column के केस में जनरली जो हमारा लैपिंग डिस्टेंस है गाइस वो है 24D से 50D के अराउंड हमको लैपिंग डिस्टेंस लेना रहता है। वैसे वो 47D हम उसे कहते हैं, लेकिन वो 47D एक्चुअली में जब हम साइड पर काम करते हैं तो उसे हम ओवरऑल 50D कंसिडर कर लेते हैं। तो उस केस पर जब हम बात करते हैं कि लैपिंग डिस्टेंस कितना है, 24D minimum, minimum distance 24D होना ही चाहिए, उससे कम नहीं हो सकता डिस्टेंस। और हम जनरली साइड्स पे 50D कंसिडर करके हमारा काम आगे बढ़ाते हैं। अब बात करते हैं सिमिलरली column के से साथ साथ कि beam के केस पे। जब हम beam की बात करते हैं तो beam के केस पे कौन कौन सी बार लगती है, उनका क्या इंपॉर्टेंस है और उसे किस तरह से लगाया जाता है, आइए हम चलते हैं यहाँ पर। तो इस सबसे पहले यहाँ पर देखते हैं, जो आप देख सकते हैं प्रॉपरली जब मैं बात करूँ, आप यहाँ मैं दिखाता हूँ, ये हमारा beam का फ्रेम है, क्लियर। ये हमारी टॉप बार हो गई है ना, और ये हमारी बॉटम बार हो गई। ये हमारी टॉप बार है, ये हमारी बॉटम बार है। अब यहाँ पर जब हम बात करते हैं, आप देख सकते हैं यहाँ पर जो हमारी beam है ये column में अंदर जाकर ऐसा डेवलपमेंट होके फिनिश हुआ है, क्लियर। यहाँ से अंदर गया है और column में जाकर फिनिश हुआ है। अब बात करेंगे कि beam के केस में डेवलपमेंट लेंथ क्या होती है। तो अब आप देखिए कि column के फेस से, मतलब यहाँ पर कवर छूटेगा तो column का फेस यहाँ तक आएगा, क्लियर। इस फेस से, यहाँ फेस से जितनी भी लेंथ आपके column के अंदर जाती है पूरी लेंथ, इस लेंथ को हम कहते हैं डेवलपमेंट लेंथ, मतलब कि ऑन अदर टर्म्स इसको हम एंकरेज लेंथ भी कहेंगे। वो लेंथ की जो अलग-अलग बिल्डिंग के कंपोनेंट्स को जोड़ने में या एंकर करने में एक दूसरे से काम आती है, वो हमारी कहलाती है डिटेल पे डेवलपमेंट लेंथ। तो इस केस में जो डेवलपमेंट लेंथ है वो यहाँ से लेकर जितनी भी एक beam को जो लेंथ column से एंकर कर रही है, column से जोड़ रही है, ये वाली हमारी लेंथ कहलाती है डेवलपमेंट लेंथ। क्लियर है गाइस। यहाँ पर डेवलपमेंट लेंथ हमारा जो केस है उसके बाद आता है हमारा beam के केस में टॉप एक्स्ट्रा की कहानी, क्लियर। अब यहाँ पर आप देख सकते हैं टॉप एक्स्ट्रा, टॉप एक्स्ट्रा के केसेस इस वाले हमारे beam के फ्रेम पे तो आए नहीं है, क्लियर। वहाँ पर मैं आपको दिखा, दिखा देता हूँ अगर आप देख सकते हैं तो, क्लियर है गाइस। वहाँ पर आप देखिए जो हमारा जंक्शन पार्ट है, है ना, जो हमारा जंक्शन पार्ट है वहाँ पर आप देख सकते हैं कि जो जंक्शन के पार्ट में देखिए आप, ये जो हमारी टॉप बार लगी है, क्लियर, वो हमारी टॉप बार है। टॉप बार के जस्ट नीचे आप देखिए यहाँ पर कुछ एक्स्ट्रा पार्ट जो बार है वो निकल के ऐसा इस तरह से बेंड हुई है। सिमिलरली वो उस जंक्शन के पार भी आप देख सकते हैं, वहाँ पर जो हमारा जंक्शन है, ये जंक्शन के इस साइड भी जो हमारी बार्स है वो उस तरफ कंटिन्यूसली जाकर टॉप एक्स्ट्रा का काम कर रही है, क्लियर। वहाँ पर हमारा टॉप एक्स्ट्रा का काम कर रही है हमारी बार्स, है ना।
तो ये टॉप एक्स्ट्रा क्यों लगाया जाता है, उसी के साथ आप देख सकते हैं जो इसका सेंट्रल पार्ट है, है ना, beam का जो हमारा सेंट्रल पार्ट है, ये पूरी beam हो गई, क्लियर, ये beam हो गई हमारी, ये beam, और beam का जो सेंट्रल पार्ट है वहाँ पर देखिए बॉटम एक्स्ट्रा लगा हुआ है। ये जो बार है बॉटम, जो बॉटम बार मेन बार के ऊपर देखिए पर्टिकुलर डिस्टेंस, यहाँ से लेकर इस डिस्टेंस से लेकर प्रॉपरली इस पर्टिकुलर डिस्टेंस तक जो हमारी बार आ रही है हमारी बॉटम एक्स्ट्रा, और इस साइड ये जो ऊपर लगी है टॉप एक्स्ट्रा, और यहाँ पर भी मैं आपको दिखा देता हूँ, इस साइड भी ये जो बार लगी है हमारी हो गई टॉप एक्स्ट्रा, क्लियर। अब इसके बारे में जानते हैं कि बॉटम एक्स्ट्रा और टॉप एक्स्ट्रा का क्या काम होता है। तो गाइस क्या होता है जनरली beam के केस में मैं आपको समझा देता हूँ प्रॉपरली एक एग्जांपल देकर कि ये जो beam है इसके, इसके नीचे तो इसको सपोर्ट नहीं रहेगा, इसका सपोर्ट कहाँ रहेगा, इसके जंक्शंस पर। यहाँ पर एक सपोर्ट रहेगा और एक सपोर्ट दूसरे column के जंक्शंस पर रहेगा। जब इस पर लोड पड़ेगा यहाँ से, जब यहाँ पर इसके ऊपर लोड आएगा तो ये beam का फेलियर का शेप कैसा होगा, मान लेते हैं ये अगर हमारी beam है, क्लियर, ये हमारी प्रॉपरली beam है, तो जब इसके सेंट्रल पार्ट पर लोड आएगा तो ये कुछ इस तरह से, इस तरह से बेंड होगी, क्लियर, ये कुछ इस तरह से बेंड होगी। तो गाइज यहाँ पर जो टेंशन जोन बनता है इसके नीचे वाले पार्ट पर बनता है, इस पार्ट पर इसका टेंशन जोन रहेगा, क्लियर, टेंशन जोन यहाँ पर बनेगा। तो जब ये beam नीचे जाएगी तो फेल, फेलियर ऑब्वियस सी बात है गाइज, जब इस तरह से बेंड हो रही तो फेलियर नीचे से चालू होगा beam का। जब नीचे से फेलियर चालू होगा तो हमको स्ट्रॉन्ग कौन से पार्ट को करना है, बॉटम पार्ट को, टेंशन पार्ट को स्ट्रॉन्ग करना है, क्योंकि गाइज आरसीसी स्ट्रक्चर में स्टील क्यों यूज़ किया जाता है, क्योंकि कंक्रीट वीक होता है टेंशन में, तो टेंशन जोन को स्ट्रॉन्ग करना पड़ता है हमको। तो सिमिलरली आप जैसे यहाँ पर देख सकते हैं जो हमारा टेंशन जोन है वो हमारे सेंटर पार्ट पर आता है, क्लियर, जो कि नीचे है, आप यहाँ पर देख सकते हैं क्लियरली जो कि नीचे है, डाउन, डाउनवर्ड से। तो इसी वजह से जो बार लगाई गई है सेंट्रल पोर्शन में वो बॉटम पे है, क्लियर, आप क्लियरली देख सकते हैं बॉटम पे है, इसी वजह से वहाँ पर बॉटम एक्स्ट्रा का इस्तेमाल किया गया है। अब उसका जो टॉप एक्स्ट्रा की बारी आती है, जब टॉप एक्स्ट्रा का बार क्यों लगता है, क्योंकि गाइस जब हम बात करते हैं जंक्शन पार्ट, क्योंकि जब ये जो beam का फ्रेम है ये अपने सेंट्रल पार्ट पर पॉजिटिव मूवमेंट जनरेट करता है, मतलब कि इसका जो डिफ्लेक्शन होगा वो नीचे की तरफ होगा, क्लियर। लेकिन जैसे जैसे ये अपने सपोर्ट्स की तरफ बढ़ते रहते हैं तो इसका मूवमेंट अपोजिट हो जाता है, बीच में सेंट्रल पार्ट में मूवमेंट होता है पॉजिटिव, और इसका जो पार्ट है जो जंक्शंस के अराउंड है इस पर रहता है इसका प्रॉपरली नेगेटिव मूवमेंट। तो नेगेटिव मूवमेंट किस तरह से फेल होने की कोशिश करता है, ये उल्टा फेल होने की कोशिश करता है, इस तरह से फेल होने की कोशिश करता है, मतलब ये ऊपर से उखड़ने की कोशिश करता है। तो जो मैक्सिमम हमको सपोर्ट चाहिए इसके टॉप पार्ट पर चाहिए, क्योंकि अब जैसे जंक्शन पे होता है तो इसका कंप्रेशन और टेंशन जोन चेंज हो जाता है। सेंट्रल में टेंशन जोन कहाँ रहता है, बीच में, यहाँ नीचे तरफ, लेकिन जैसे ही अपने जंक्शन के अराउंड पहुँचता है तो टेंशन जोन ऊपर की तरफ चेंज हो जाता है, क्लियर। तो जब टेंशन जोन ऊपर आ चुका है जंक्शंस पे तो हमको अब सपोर्ट किधर चाहिए, एक्स्ट्रा रेनफोर्समेंट वो चाहिए हमको उसके टॉप पार्ट पर, जैसे कि आप वहाँ पर देख सकते हैं प्रॉपरली, आपको थोड़ा और क्लोजअप करके दिखाना चाहूँगा, वहाँ पर आप प्रॉपरली देख सकते हैं टेंशन जोन में उसका जो बार्स आए हैं हमारे, क्लियर, ताकि ऊपर से उसको रजिस्ट कर पाएँ और वहाँ पर वो टॉप एक्स्ट्रा का काम करते हैं। तो इस तरह के beam के केस में हम ये सारी डिटेल्स जानते हैं, प्रॉपरली रीड आउट करते हैं, पढ़ते हैं। और इसको मैं आपको ड्राइंग के हेल्प से भी थोड़ा बताना चाहूँगा। आप यहाँ देख सकते हैं ड्राइंग के हेल्प से आप इन सारी चीज़ों को समझ सकते हैं। मैं आपको ड्राइंग पढ़ाता हूँ। तो गाइस जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हैं, जो हमारा ये देखिए आप यहाँ पर देख सकते हैं column है हमारा, यहाँ पर भी एक column गिवन है, सपोर्ट्स हो गए हमारे beam के। ये हमारा beam का जो इफेक्टिव स्पान है column के सेंटर से इस column के सेंटर तक वो कितना है, three eight double zero, clear. अब यहाँ पर देख सकते हैं जो हमको डाटा गिवन है five dash twelve hash three plus two, मतलब पाँच बार लग रहे हैं यहाँ पर बारह एम एम डाया के, और एक particular distance one two six five के डिस्टेंस से कितने बार निकल पा रहे हैं, केवल दो बार आगे निकल पा रहे हैं। क्लियर है आपको? तो पाँच बार टोटल लगे थे, लेकिन आगे कितने जा रहे हैं, दो, मतलब पीछे कितने रह गए, तीन बार पीछे छूट गए, तो तीन हमारे टॉप एक्स्ट्रा का काम करते हैं और इस केस में दो बार हमारे मेन बार लगे हुए हैं। इस तरह से आपको प्रॉपरली पूरी हर एक ड्राइंग को रीड करना होता है, हर एक ड्राइंग को समझना होता है और इसका बार बेंडिंग शेड्यूल कैलकुलेट करना होता है properly with respect to Indian specifications. I S code के हेल्प से आपको जो भी रूल्स एंड रेगुलेशंस उसको फॉलो करते हुए एंड साइट के प्रिवेलिंग कंडीशंस को समझते हुए आपको डिटेल पे बीबीएस बनाना होता है, बीबीएस कैलकुलेट करना होता है। अगर आप ये सारी चीज़ें कंप्लीट एक पैकेज के तौर पर पूरा डिटेल्ड बार बेंडिंग शेड्यूल हर एक बिल्डिंग के कंपोनेंट का, हर एक बिल्डिंग के पार्ट का जानना चाहते हैं, सीखना चाहते हैं in a very very easy और कंफर्टेबल मैनर, तो आप बिल्कुल हमारे वेबसाइट पर विजिट करिए guys, W W W dot civilguruji dot com, आपको वहाँ सारी जानकारी ईजिली मिल जाएगी। तो गाइस ये beam के केस के बाद जानने, जानने के बाद हम चलते हैं हमारा नेक्स्ट पार्ट जो कि रहने वाला है हमारा staircase और slab. वहाँ पर भी बहुत सारी इंपॉर्टेंट चीज़ें हम सीखेंगे, जानेंगे, उन सारी चीज़ों के बारे में आइए हम चलते हैं और समझते हैं।
दोस्तों हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए, हमारे वीडियो को लाइक करिए। अगर आपको इसी तरह के वीडियो साइट से रिलेटेड और भी चाहिए, बेल का आइकॉन जरूर दबाइएगा ताकि आने वाले लेटेस्ट अपडेट और साइट के इसी तरह के वीडियो वो आप तक टाइम पर पहुंचते रहे।